आज वुपेश कैबिनिट की बैठक चल रही है जिसमें कई एहम प्रस्तावों पर मोहर लगेगी और आपको बता दी के मंचाली में बैठक चल रही है कैबिनिट नई रेत खनन नीती को मंजूरी दे सकती है कैबिनिट में आगामी खरीफ वसल के लिए खाद बीज की उपलब्धिता की समिक्षा की जा रही है और स्काइवॉक के मुद्दे और आगामी विधान सभा के मानसून सत्र की तैयारियों पर भी कैबिनिट में चल चाह हो रही है तो नई रेत खनन नीती को मंजूरी मिल सकती है इस कैबिनिट बैठक में आज और आपको बता दें कि इसके अलावा भी कई साय से मुद्दे हैं जहां पर आज बैठक चल रही है तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां आज 36 गड़ में बोपेश बगिल कैबिनिट बैठक आई जित की जा रही है और इसमें कई ऐसे एहम मुद्दे हैं जिन पर आज चर्चा होगी और जियादा जौनकारी के साथ स्वरात समता आशीश रेतेवारी हमारे साथ लाइब डूड़ गाए है जैसके आशीश बुपेश कैबिनिट बैठक आज है किन किन मुद्दों पर आज चर्चा हो सकती है देखे करीब सौ दिनों बाद बेश कैबिनिट के बैठक हो रही है लोग सब चनौ के पहले जब अचास नहींता लगे थी तब से कैबिनिट के बैठक नहीं हो सकी थी और अब ये बैठक जो बुलाई गई है तो कई महत्पण मुद्दों पर चर्चा हो रही है बैठक दिलाओ कर सकती है जिस तरीके से जन्गुषना पत्र के दोरान भी इस तरीके की चर्चा होती थी कि प्रती परिवार सात रुपए किलो चावल देने को लेकर सरकार निड़ने ले सकती है इसे खाब विभाग ने प्रस्ताओं के तोर पर आज की कैबिनेट में पुटब किय है इस पर चर्चा हो रही है और चर्चा के बाद इस पर यदि सरकार फैसलर लेती है तो 36 गड़ में अब प्रती बीपियल परिवार के हिसाब से 7 रुपए किलो चावल देने की योजना पर सरकार निड़न लगा सकती है फूड डिपार्टमेंट ने ही एक और परस्ताओ इसमें एड़न किया है कि जो एपियल परिवार है पुने भी 10 रुपए प्रती किलो की दर से चावल दिया जाए हालाकि इस पर सरकार फैसलर लेती या नहीं लेती ये कैबिनेट के मिटिंग के बाद सिटी इस परस्त हो प परिवारों की संख्या जो है वो 65 लाग के आसपास पहुंच जाएगी ये एक बड़ा फीगर है और अभी तक्रीबन 55 लाग परिवार इस डाइडे में आते हैं एक वन विभाग का महत्कुन रस्ताओ आज कैबिनेट में आ रहा है कि लेमरू को लेकर लंबे समय से ये लगा सकती है और लेमरू अब एलिफेंट विजर्व डिकलेट कर दिया जाएगा हाला कि इस पर सरकार फैसल लेती है या नहीं इक कैबिनेट के बार इस सिटी इस पर सो पाएगी विधान सबास सत्र की की नोटिफेकिशन जारी कर दिया गया है 12 तारीक से 19 जुलाई तक य हो सकती है पहला अनुपूरत भी सरकार चुती लाएगी कई महत्पुर्ण संसोधन विधायक सरकार ला सकती है लिहाजा इन तमाम पहलों पर भी चर्चा बैठक के दोरान होगी साथी साथ कल जिस तरीके से बड़ा फैसला बैलडिला में नंदी राजपहाड को बचाने को लेकर जिस तरीके से आदिवासी लामबंध हुए है और एक डिकेशन ने मुख्यमंत्री से मुलकात की है उसे जुड़ेवे मुद्दो को लेकर खनी जिभाग एक प्रेजन दे सकता है और कैबिनेट पिछली सरकार के जिस तरीके के आदिश रहे हैं उसे रिव्यू करने प पर भी फैसला ले सकता है तो यह तमाम मुद्दे होंगे जिने आज की कैबिनेट पर एजिंडे के तौर पर लाया गया है और इस पर चर्चा के बाद इन पर मुखर सरकार लगाईगी जैसा कि आशी शाज कैबिनेट बैठक में रेट खनन नीती को भी मन्जूरी को लेकर बी चर्चा चल रही है और लहाजा सभी की निगाहे भी इसपर चिकी हुई थी कि पछली सरकार में रेट खनन को लेकर भी तमाम सुरकियां रही हैं लहाजा मुधूदा सरकार ने कहा था कि अबैध रेट пятन को खत्म किया जाए का नही 23 निती लागू किये जाएंगे तो नीती को ममजूरी को लेकर क्या चर्चा आज चर सकती है आशीश देकि मुम्किन है कि जिस तरीके से जेट खनन को लेकर सरकार लगाता इस्टेंड लेती रही है खासवाद पर पिछली सरकार के कई मत्पूर फैसलों को सरकार ने पलटा है और इसे एक प्रस्थाओ के तौर पर जरूर आज कि कैबिनेट के मिटिंग में लाया जा सकता है लेकिन इसके फिलाल जानकार यह पर नहीं है लेकिन यदि यह प्रस्थाओ तयार किया गया है ख़दीज उभार की तरफ से तो इस पर चर्चा कैबिनेट में होगी और चर्चा के बाद नितिगत फैसले भुपेश सरकार जरूर लेगी जैसा कि पहले सी ही वादा करती आ रही है 36 गर सरकार इस कैबिनेट बैठक से पहले ही कि बीज खाद की उपलब्धिता को लेकर किसानों में थोड़ी सहूलियत लाई जाएगी तो पहले से कहीं न कहीं एक हिंट देती जरूर नजर आई है सरकार तो उसको देखते हुए क्या अच्छे फैसले लिए जा सकते हैं इन किसानों के लिए देखे खाद भी इसकी प्लब्धता और खरीज सुजन की तयारी हो या अभी सुजन की तयारी हो ये कैबनेट का एजेंडा कभी होता नहीं है लेकिन जिस तरीके से मंत्री मंजल के तमाम सदर्शिय एकजूट होते हैं और जिस तरीके से खरी सीजन के तैयरियों को लेकर सरकार के बितर चल रही है एक प्रजेंटेशन जरूर कृषिणी वाग की ओर से दिखाया जाता है और उसके आधार पर नितिगत सहसे सरकार लेती है जाही सी बात है कि आज जब कैबनेट यहाँ पर चल रही है तो खरी सीज को लेकर सरकार एक समिक्षा कर सकती है एक रिव्यू कर सकती है तैयारियों की समिक्षा कर सकती है और इसके जुड़े वे कुछ मात्पूर निर्देश जो है अपने मातर तरिकारियों को जारी कर सकती है हलाकि यह एजेंडे के बाहर की चीज़े है चले बहुत शुक्रिया में जानकारिक लियाशीश और अगली खबर जहां कमलनाथ कैमिनिट की बैठक में